हम और जफर भाई गुंडा हैं और अड़तीस के रिवाल्वर गांड में डाल के बजाने की औकात रखते हैं हम लोग। आप कुछ कहना चाहेंगे जफर भाई?
शहर में बस दो ही नाम है, सनी बाबा और जफर भाई, दो ही नाम।
नहीं मनवा है ठोक दे तेरी माँ हाँ।
लेकिन ठोका बा।
नमस्कार, मैं हूं अंशिता। वीडियो में सफेद प्रिंटेड शर्ट पहने हुए शख्स को देखकर इतना तो समझ ही गए होंगे आप कि ये एक नंबर का छटा हुआ बदमाश, गुंडा, मवाली है और इसका नाम है सनी मिश्रा और ये गैंगस्टर है। अब आप सोच रहे होंगे कि एकदम से इस गैंगस्टर की चर्चा यहाँ क्यों कर रहे हैं। अब आप सोच रहे होंगे कि हम इस गैंगस्टर की चर्चा यहाँ क्यों कर रहे हैं, तो आपको बता दें कि ये गुंडा बीजेपी का दुलारा है। झटका लगा क्या? जी हां, गुंडा राज को जड़ से खत्म करने के बड़े-बड़े दावे करने वाली बीजेपी हिस्ट्रीशीटर और गैंगस्टर को बढ़ावा दे रही है और सिर्फ बढ़ावा ही नहीं दे रही है बल्कि पार्टी की सदस्यता दे रही है। यकीन नहीं आया तो पहले ये तस्वीर देखिए। तो चौरी चौरा विधानसभा क्षेत्र में भाजपा में कुछ नए लोगों को सदस्यता दिलाई गई। इसमें एक गैंगस्टर सन्नी मिश्रा और हिस्ट्रीशीटर जफर को भी शामिल किया गया है, जिसका वीडियो और फोटो सामने आया। यही नहीं, इन दोनों ने खुद भी अपने सोशल मीडिया अकाउंट्स पर भाजपा में शामिल होने की फोटो पोस्ट की थी। जैसे ही ये तस्वीर और वीडियो सामने आए, हड़कंप मच गया और बीजेपी की फजीहत शुरू हो गई। विपक्ष का कहना है कि चुनावों में जनाधार बढ़ाने के लिए बीजेपी गुंडों का सहारा ले रही है। योगी के राज में जिन गुंडों को जेल में होना चाहिए उन्हें बीजेपी वालों से सदस्यता मिल रही है। वो बीजेपी के दुलारे बने घूम रहे हैं और बीजेपी दावे क्या करती है? गुंडा राज भ्रष्टाचार को खत्म करने के, अपराधियों को सलाखों के पीछे डालने के। लेकिन ये क्या, यहाँ तो उल्टी गंगा ही बह रही है। तो जब से ये खबर आई कि बीजेपी ने हिस्ट्रीशीटर और गैंगस्टर को पार्टी की सदस्यता दी है, तभी से बवाल मच गया था। ऐसे में जब इन दोनों का वीडियो भी आ गया, अब तो तहलका ही मच गया है।
हम और जफर भाई गुंडा हैं और अड़तीस के रिवाल्वर गांड में डाल के बजाने की औकात रखते हैं हम लोग। आप कुछ कहना चाहेंगे जफर भाई?
शहर में बस दो ही नाम है, सनी बाबा और जफर भाई, दो ही नाम।
नहीं मनवा है ठोक दे तेरी माँ हाँ।
लेकिन ठोका बा।
हालांकि ये वीडियो कब का है और कहां का है फिलहाल ये पता नहीं चल सका है, लेकिन ये वीडियो सोशल मीडिया पर तहलका जरूर मचा रहा है और लोगों की इस पर तमाम तरह की प्रतिक्रिया आना शुरू हो गई है। लोग कह रहे हैं कि इसी रामराज को तो लाने की बात कर रही थी बीजेपी। तंज भी कस रहे हैं कि बीजेपी की वॉशिंग मशीन में तो वैसे भी सारे दाग धुल जाते हैं।
अब जब बवाल मच गया तो योगी सरकार पर दबाव बढ़ गया है। इसके बाद इसकी गोपनीय जांच का आदेश दिया गया। जानकारों का दावा है कि जांच शुरू भी हो गई है। यही नहीं, ये जानकारी भी जुटाई जा रही है कि दोनों किसकी पहल पर भाजपा में शामिल हुए, यानी ये किसके करीबी हैं। वहीं एसपी नॉर्थ जितेंद्र कुमार श्रीवास्तव का कहना है कि दोनों के बारे में जानकारी जुटाई जा रही है, वीडियो कब का है और कहां का है ये भी पता किया जा रहा है। जांच के आधार पर ही आगे की कार्रवाई की जाएगी। तो अब इन दोनों की हिस्ट्री भी जरा जान लेते हैं। तो वीडियो में सफेद प्रिंटेड शर्ट पहने हुआ गैंगस्टर सन्नी मिश्रा बताया जा रहा है, जो कोतवाली इलाके के छोटे काजीपुर मोहल्ले का रहने वाला है। सन्नी मिश्रा पर कोतवाली थाने से गैंगस्टर की भी कार्रवाई हुई है, जबकि सफेद टी शर्ट पहना हिस्ट्रीशीटर जफर खान चौरी चौरा इलाके का रहने वाला बताया जा रहा है, जो कि चौरी चौरा सर्कल के एक थाने का हिस्ट्रीशीटर है। इससे पहले दोनों आपराधिक मामलों में कई बार जेल जा चुके हैं। लगभग पंद्रह मामले हिस्ट्रीशीटर पर दर्ज हैं। इसलिए जैसे ही दोनों ने खुद भी अपने सोशल मीडिया अकाउंट्स पर भाजपा में शामिल होने की फोटो पोस्ट की, हड़कंप मच गया। फिलहाल पुलिस इसकी जांच कर रही है।
हम और जफर भाई गुंडा हैं और अड़तीस के रिवाल्वर गांड में डाल के बजाने की औकात रखते हैं हम लोग। आप कुछ कहना चाहेंगे जफर भाई?
शहर में बस दो ही नाम है, शनि बाबा और जफर भाई, दो ही नाम।
नहीं मनवा तो है ठोक दे तेरी माँ हाँ।
लेकिन ठोका बा।
वहीं लोग कह रहे हैं कि पार्टी विद डिफरेंस की बात करने वाली बीजेपी को स्थानीय पदाधिकारी ही दाग लगा रहे हैं। जिले में एक गैंगस्टर और एक हिस्ट्रीशीटर का हाथ में असला लहराते हुए वीडियो जो सामने आया, दोनों ने हाथ में रिवॉल्वर लिए खुद ही ये वीडियो शूट किया है। इस दौरान दोनों बोल रहे हैं शनि बाबा और जफर भाई गुंडा हैं और अड़तीस की रिवॉल्वर में डालकर बजाने का औकात रखते हैं, नहीं मनवा तो यहीं से ठोक दे। फिर बोलता है आप कुछ कहना चाहेंगे जफर भाई? तभी दूसरा साथ बैठा हिस्ट्रीशीटर बोलता है शहर में बस दो ही नाम है, सन्नी बाबा और जफर भाई। अब भले ही दावा तो ये किया जा रहा है कि जांच होगी, लेकिन जानकारों का कहना है कि ये कोई पहला मामला तो नहीं है जब ये सामने आया हो कि बीजेपी गुंडे मवालियों को संरक्षण देती है। कई बार ऐसा देखा गया है कि अपराधियों और आरोपियों के कनेक्शन बीजेपी से होते हैं। ज्यादा पुरानी बात नहीं करते, अभी हाल ही में बीजेपी की खूब फजीहत हुई थी जब गैंगस्टर एक्ट में डेढ़ महीने तक जेल में रहे पूर्व ब्लॉक प्रमुख राकेश कुमार शर्मा को पार्टी में शामिल किया गया था। बता दें कि राकेश पर गाजियाबाद, बुलंदशहर, गौतम बुद्ध नगर और अलीगढ़ में जान लेने, रंगदारी, जान लेने की कोशिश, धमकी, मारपीट, आर्म्स एक्ट, गुंडा एक्ट और गैंगस्टर के बारह मुकदमे दर्ज हैं। इसलिए अब जब ये नाम और सामने आए तो इसके बाद से कहा जा रहा है कि बीजेपी तो गुंडों की पार्टी बन गई है। तो इस वीडियो में इतना ही। आपसे अनुरोध है यूट्यूब पर हमारे चैनल Article19 India को सब्सक्राइब कीजिए, फेसबुक पर लाइक कीजिए, व्हाट्सएप पर फॉलो कीजिए। हमें बताइए आपको हमारा ये वीडियो कैसा लगा। आने वाले दिनों में हम और किन मुद्दों पर वीडियो बनाएं ये भी जरूर बताइए। ट्विटर हैंडल है Article19_India, इसे भी फॉलो कर लीजिए। नमस्कार।